ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आइए जानते हैं साल 2022 में वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के बारे में। Ekadashi Kab Hai, व्रत कब रखा जाएगा, एकादशी और द्वादशी तिथि कब से कब तक रहेगी, व्रत पारण का शुभ मुहूर्त कब से कब तक रहेगा। साथ ही आप जानेंगे पूजा विधि और एकादशी व्रत के कुछ अनिवार्य नियमों के बारे में। एकादशी का व्रत भगवान श्री हरि को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री हरि के साथ साथ भगवान श्री हरि के अन्य अवतारों की भी पूजा की जाती है। जैसे कि वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की मोहिनी एकादशी 12 मई गुरुवार के दिन है, तो इस दिन भगवान श्री हरि के साथ साथ भगवान श्री हरि के मोहिनी अवतार की भी पूजा की जाती है। भगवान का ये अवतार समुद्र मंथन की कथा से जुड़ा हुआ है। एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 11 मई बुधवार की शाम को सात बजकर बत्तीस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 12 मई गुरुवार की शाम छह बजकर इक्यावन मिनट पर। जब भी एकादशी की तिथि दो दिन तक होती है तो ऐसे में द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत रखा जाता है। 12 मई गुरुवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पांच बजकर इक्यावन मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर पचपन मिनट पर। जो लोग एकादशी का व्रत रखना चाहते हो उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प भी जरूर लेना चाहिए। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 12 मई गुरुवार की शाम छह बजकर बावन मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 13 मई शुक्रवार की शाम पांच बजकर सत्ताईस मिनट पर। एकादशी का व्रत हमेशा द्वादशी तिथि को खोला जाता है। 13 मई शुक्रवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पांच बजकर पचास मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर पचपन मिनट पर। द्वादशी तिथि को हमेशा सूर्योदय के बाद और हरिवासर का समय बीतने के बाद ही व्रत खोला जाता है। तो व्रत पारण का शुभ मुहूर्त रहने वाला है सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर आठ बजकर पच्चीस मिनट पर। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार समुद्र मंथन के समय जब धन्वंतरी भगवान समुद्र से अपने हाथों में अमृत से भरा हुआ कलश लेकर प्रकट हुए थे, तब उस समय दैत्यगणों ने भी इस अमृत का पान करना चाहा था। इसलिए जैसे ही धन्वंतरी भगवान अमृत से भरा हुआ कलश लेकर प्रकट हुए, दैत्यों ने छल से अमृत से भरा हुआ वह कलश छीन लिया। लेकिन भगवान श्री हरि ने लीला रचकर अपना मोहिनी अवतार धारण किया, जो कि सभी को मोहित करने वाला था। दैत्यगण भगवान श्री हरि के मोहिनी अवतार पर मोहित हो गए और फिर इस प्रकार भगवान श्री हरि ने इसी अवतार में दैत्यों से अमृत से भरा हुआ कलश लेकर देवताओं को अमृत का पान कराया था। कहते हैं कि जिस दिन भगवान श्री हरि ने ये अवतार धारण किया था वह तिथि वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तिथि थी, इसलिए इस एकादशी का नाम मोहिनी अवतार पड़ गया। आज के दिन भगवान श्री हरि के मोहिनी अवतार का ध्यान करके भगवान की पूजा करनी चाहिए। इस एकादशी के व्रत के प्रभाव से, पूजा के प्रभाव से और भगवान की कृपा से व्यक्ति के हर प्रकार के मोह माया के बंधनों का नाश हो जाता है।
एकादशी का व्रत रखने से अगले पिछले हर जन्म के पापों का नाश होता है और व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति भी होती है। ऐसी भी मान्यता है कि जिस व्यक्ति की मृत्यु एकादशी के दिन होती है उसे सीधे मोक्ष प्राप्त होता है, वो सीधे भगवान श्री हरि के वैकुंठ धाम को जाता है। आइए जानते हैं एकादशी व्रत की पूजा विधि और विशेष नियमों के बारे में। तो देखिए, एकादशी का व्रत सभी व्रतों की तुलना में सबसे कठिन होता है, क्योंकि तीन दिन तक इसमें नियमों का पालन करना होता है, दशमी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि तक। जब भी आप एकादशी का व्रत रखें उससे एक दिन पहले आपको शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए और तुलसी दल भी आपको दशमी तिथि के दिन ही तोड़कर रख लेने चाहिए, क्योंकि एकादशी के दिन किसी भी प्रकार की फूल पत्ती तोड़ना या तुलसी दल तोड़ना वर्जित होता है, निषेध होता है। ऐसे में यदि आप अपने घर के बगीचे से, गार्डन से भी फूल तोड़ना चाहते हो, भगवान को अर्पित करना चाहते हो, तो उन्हें भी आप दशमी तिथि के दिन ही तोड़ लें। दशमी तिथि को रात के समय भगवान श्री हरि के सामने आंखें बंद कर ध्यान करके इस प्रकार संकल्प लेना चाहिए कि अगले दिन आप एकादशी का व्रत सच्ची श्रद्धा और निष्ठा के साथ करेंगे। फिर एकादशी के दिन घर की साफ सफाई करके अपने दैनिक कर्मों से निवृत्त होने के बाद, स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद साफ स्वच्छ पीले वस्त्र धारण करें, हाथ में जल या पुष्प लेकर व्रत रखने का संकल्प लें, सूर्य देवता को जल अर्पित करें, फिर भगवान गणेश की पूजा करें, भगवान श्री हरि की, माँ लक्ष्मी जी की पूजा करें, मोहिनी अवतार का ध्यान करें, भगवान कृष्ण की पूजा करें, अपने सभी आराध्य देवी देवताओं की, अपने सभी कुल देवी देवताओं की पूजा करें, उनका ध्यान करें, पितरों का ध्यान करें। फिर भगवान के मंत्रों का जाप करते हुए, जैसे कि ओम नमो नारायण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या ओम श्री विष्णवे नमः या ओम श्री कृष्णाय नमः, इन मंत्रों के जाप के साथ या भगवान विष्णु को पीले फल, पीले फूल अर्पित करें, तुलसी दल अर्पित करें, भगवान श्री हरि के सामने जल से भरा हुआ लोटा जरूर रखें और शाम के समय इस जल का विसर्जन आप अपने घर के मुख्य द्वार पर करें। इस प्रकार से व्रत की कथा पढ़ें और सुनें, विष्णु चालीसा का पाठ करें, सबसे अंत में आरती करें और फिर यदि आप व्रत रखना चाहते हो तो व्रत रखें, नहीं रखना चाहते तो एकादशी के नियमों का पालन करें। शाम के समय भी आप इसी प्रकार से पूजा करें। जो लोग निराहार नहीं रह सकते वो शाम को कोई भी फल, मौसमी फल जो भी आजकल मिलते हैं वो आप ग्रहण कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह आप ले सकते हैं, दूध फल या जूस वगैरह आप ले सकते हैं। फिर अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि को जो शुभ मुहूर्त बताया गया है उसी मुहूर्त में आपको व्रत का पारण करना चाहिए, यानी कि व्रत खोलना चाहिए। उससे पहले आप स्नान आदि से निवृत्त होकर हाथ में जल या पुष्प लेकर दान देने का संकल्प जरूर लें, क्योंकि एकादशी का व्रत बिना दान दिए पूर्ण नहीं माना जाता है। दान आप किसी भी वस्तु का कर सकते हैं जो कि आपकी सामर्थ्य में हो। द्वादशी तिथि के दिन पूजा करते समय दान में दी जाने वाली जो भी सामग्री है उसे भी आपको अपने मंदिर में रखकर उसकी पूजा करनी चाहिए। फिर अपने माथे से लगाकर इस सामग्री का दान किसी योग्य व्यक्ति को करना चाहिए। दान देने के साथ ही आज के दिन गौ माता को आप जो भी रोटी या जो भी शुद्ध सात्विक भोजन आपने बनाया है या कोई भी मौसमी फल आप गौ माता को भी खिला सकते हैं। कौवों को, कुत्ते को, जो भी आसपास पशु पक्षी हो उन्हें आप खिलाएं।
और अपने घर के मुख्य द्वार पर आपको एकादशी और द्वादशी तिथि दोनों ही दिन दीपदान करना चाहिए। एक दिया अपने पितरों के नाम से सुबह और शाम जरूर जलाएं। पीपल के वृक्ष की पूजा और केले के वृक्ष की पूजा आपको हर एकादशी व्रत में अवश्य करनी चाहिए, इससे भी बहुत पुण्य मिलता है। इस प्रकार से आपका एकादशी का व्रत द्वादशी तिथि को पूर्ण होता है। द्वादशी तिथि को शुद्ध सात्विक भोजन आप खुद भी ग्रहण करें, उसका भोग भी भगवान को लगाएं, क्योंकि इस बार द्वादशी तिथि को ही प्रदोष व्रत भी है जो कि भगवान शिव को समर्पित होता है। अगर ऐसे में आप प्रदोष व्रत के बारे में जानना चाहते हो तो हमारे चैनल पर अगली वीडियो का इंतजार जरूर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।